नमस्कार। आज मेरी कहानी के शो में एक खास शख्सियत हमारे साथ जुड़ रही हैं। सांसद हैं Bhind से, Madhya Pradesh से। उन्होंने कम उम्र में अपनी ज़िंदगी की शुरुआत की, पर इस सफल ज़िंदगी में उन्होंने संसद तक का सफ़र तय किया है। आज उनसे हम चर्चा करेंगे, संध्या राय जी, जो वहाँ की सांसद हैं, और वो हमें बताएंगी उनकी पूरी कहानी उन्हीं की ज़ुबानी। आपका बहुत बहुत स्वागत है संध्या जी।
बहुत बहुत धन्यवाद प्रियंका जी।
तो मैं आपका पूरा पढ़ रही थी कहानी शुरू से, जो आपकी 10 साल की उम्र से, मैंने जैसे कहा इंट्रोडक्शन में कि आपकी शुरुआत हुई। 10 साल की उम्र में यूजुअली बच्चे पढ़ाई की देखते हैं, खेल कूद करते हैं। उस उम्र में आपकी कम उम्र में आपकी शादी हुई, तो आपको कोई शादी का कॉन्सेप्ट, कोई ऐसी मेमोरी याद आती है कि इतने कम उम्र में जब आपकी शादी हुई, एक ऐसा पल जो आपके मन में अब तक आता हो?
देखिए प्रियंका जी, वैसे तो मुझे कुछ भी समझ नहीं थी जब मेरी शादी तय हुई, और जिस तरह मेरे बड़े ताऊ लेने आए हम लोगों को नीमच से कि शादी है बिटिया की करनी ही है, और पापा जी ने मेरी बात मानी और मुझे और पूरे परिवार को लेकर गांव चले गए और मेरी शादी कर दी। शादी का मुझे कुछ भी याद नहीं है।
तो वैसे विदाई आपकी टेंथ स्टैंडर्ड होने के बाद हुई।
बिल्कुल भी। हाँ हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। जैसे कि 84 में मेरी शादी हुई और उसके बाद पाँच साढ़े पाँच साल बाद 89 में गोना हुआ। जब तक मैं टेंथ में भी आ गई थी, टेंथ के मेरे पेपर भी हो गए थे, उसके बाद फिर गोना हुआ और गोना करके मुझे ससुराल विदा कर दिया कि अब ससुराल में जाइए, अब रहिए। और तभी से फिर मैं ससुराल रहने लग गई।
तो आपकी पहली प्रतिक्रिया क्या थी जब 16 साल पे कहा कि अब समय आ गया है कि आप ससुराल जाएंगी? आपकी पहली प्रतिक्रिया क्या थी? कि आपके मन में ये था कि मैं अपनी पढ़ाई और करना चाहती हूँ, या आपके मन में था कि मैं कुछ पढ़ लिख कर कहीं काम करना चाहती हूँ, या मैं सिर्फ ससुराल की जो भी जिम्मेदारियाँ होंगी वो संभालूंगी?
आ, वैसे देखा जाए तो प्रतिक्रियाएं तो मेरी कुछ भी नहीं थी और उस समय भी मुझे समझ नहीं थी कि शादी क्या होती है, गोना हो रहा है।
हाँ।
एटी नाइन की बात करें तब ना मीडिया था, ना ये सोशल था, ना मोबाइल थे, आ, कुछ ऐसा था नहीं उस समय।
हाँ।
तो हमें भी, मुझे कुछ जानकारी भी नहीं थी कि शादी और गोना होता क्या है। आ, लेकिन चूँकि तय कर दिया था, ये ससुराल पक्ष करता है तय कि गोना कब, मैंने हम बहू को कब विदा करा कर लाएँ, तो उन्होंने तय कर दिया, गोना हो गया।
हाँ जी।
और गोना होने के बाद जब मैं ससुराल गई तो बस मुझे तभी वहीं से सारी समझ में आई कि हाँ शादी हुई है, ससुराल है मेरी और पति हैं, सास ससुर हैं, हमारे यहाँ पर्दा भी होता है। तो कुछ कुछ चीज़ें ये भी हुई कि मैं किसी से पर्दा करती थी, किसी से नहीं कर देती थी। मम्मी से कहती थी, सास से मतलब कि मैं तो सिर्फ मम ने अपने पापा से करूँगी, चाचा जी से करूँगी।
हाँ।
अब ससुराल में तो और भी रहते हैं लोग, तो कभी किसी से करती थी, किसी से नहीं करती थी।
हाँ।
मतलब कुल मिला के मुझे बिल्कुल भी समझ नहीं थी, लेकिन धीरे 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 सारी चीज़ें समझने लगी।
और वो सारी चीज़ें मुझे मतलब वहाँ रहकर ही समझी हैं कि ससुराल क्या है।
पर एक चीज़ बहुत दिलचस्प है कि जब आप शादी कर कर आई तो आपके ससुराल वालों ने आपकी पढ़ाई को बढ़ावा दिया, आपको आगे जैसे आप ग्रेजुएट बनी, आपने पोस्ट ग्रेजुएशन किया, आप एक एक टाइम था जहाँ पे आप नौकरी भी करने के लिए तैयार थी।
हम्म। जी जी बिल्कुल। हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल।
सो, वो जो बहुत कम महिलाओं का मैं सुनती हूँ और विदाउट एनी प्रेजुडिस कहूँगी कि ससुराल से कभी कभी कम समर्थन मिलता है और आपका केस उल्टा है, तो वो मुझे बताएं कि कौन उसमें सास ससुर किसका योगदान ज़्यादा रहा होगा आपकी पढ़ाई की को लेकर?
हम्म हम्म हम्म। हम्म, बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। नहीं देखिए, वैसे तो हस्बैंड भी मेरे बहुत अच्छे हैं, उन्होंने भी पढ़ाई को मेरा हमेशा बढ़ावा दिया।
जी।
मेरी सास हैं, भले ही वो खुद पढ़ी लिखी नहीं है, और मेरे ससुर अभी डिप्टी कलेक्टर से रिटायर हुए हैं, तो वो भी उस समय शायद तहसीलदार की पोस्ट पर थे। तो मतलब पूरा ससुराल पक्ष मेरा पढ़ा लिखा था। मेरे मेरी सास को छोड़कर बाकी सभी मेरे देवर ननद वगैरह सभी अभी अच्छी पोस्ट पर हैं। तो उन्होंने मुझे लगातार हमेशा यही कहा कि नहीं आपकी इच्छा है, मतलब मेरी इच्छा पर ही छोड़ा उन्होंने, अगर संध्या तुम पढ़ना चाहती हो बिल्कुल पढ़ो। और पति पूरी तरह सपोर्ट में थे। तो उस तरह फिर मैंने ट्वेल्थ इलेवेंथ की भी एग्ज़ाम दिए, ट्वेल्थ के भी दिए। ट्वेल्थ तक तो मेरी बेटी भी हो गई थी।
ओह।
हाँ, नाइन्टी वन में मेरे को बेटी हो गई थी फरवरी में। तो उस उसको मैंने मतलब छः या सात महीने की थी जब मैंने ट्वेल्थ किया।
माँ, बहू, पत्नी और स्टूडेंट, कैसे मैनेज कर लेती थी आप?
हाँ, स्टूडेंट। आ, बस सब प्रियंका जी हो जाता था, सबका सपोर्ट था, सास मेरी बहुत अच्छी थी, परिवार बहुत अच्छा था, सबके साथ में मेरी सारी चीज़ें सहजता से होती चली गई। ट्वेल्थ के एग्ज़ाम दिए, ट्वेल्थ में पास हो गई। उसके बाद में मैंने ग्रेजुएशन भी किया, तो ग्रेजुएशन मैंने मुरैना से का, जीवाजी यूनिवर्सिटी लगता है, कुछ मुरैना से किया, कुछ ग्वालियर से किया, इसी तरह मेरा ग्रेजुएशन भी हो गया। बीच बीच में पति पॉलिटेक्निक किया था, वो भी इंजीनियर बन गए थे सिंचाई विभाग में, उनकी पोस्टिंग मुरैना हो गई थी। और मुरैना होने के बाद में उन्होंने ज्वाइन ही करने वाले थे कि तब तक गैस एजेंसी भी हो गई थी उन्हीं के नाम। तो फिर उनको तय करना था कि क्या करना है, तो उन्होंने फिर गैस एजेंसी ली, नौकरी से इस्तीफ़ा दिया और इस तरह फिर हम लोग अम्बा आ गए, मुरैना ज़िले के अम्बा, यानी मैं शिवपुरी से सीधे फिर अम्बा आ गए, मुरैना ज़िला।
अच्छा। हम्म हम्म हम्म। अम्बा, हम्म। जी।
हालांकि बीच में मेरे हस्बैंड राजनीति भी कर रहे थे, नवासी यानी एटी नाइन में वो जनपद के अध्यक्ष भी रह चुके हैं।
जी। अच्छा।
पटवाजी की सरकार में ढाई साल वो जनपद अध्यक्ष रहे सबलगढ़ से। उसी समय मैंने राजनीति को समझा, इतना नहीं जानती थी।
तो आप उसी समय जुड़ी कि कुछ साल बाद जुड़ी?
अ, नहीं नहीं, उस समय बिल्कुल नहीं जुड़ी।
अच्छा।
उस समय तो हस्बैंड करते थे, मैं पूरी तरह हाउसवाइफ थी, अपने बच्चों को पालना, घर का काम करना और अब उनको सपोर्ट करना, लेकिन राजनीति की समझ बिल्कुल नहीं थी।
जी। जी।
वो लगातार जनपद के अध्यक्ष रहते हुए आ, उन्होंने मुझे आंगनबाड़ी की वो भी बनाया, कार्यकर्ता और सहायिका दोनों।
अच्छा।
हम परिवार में एक छोटी बहू और थी। उस समय क्या है, ग्रामीण क्षेत्र में अच्छी बहुओं को क्या है वो लोग आंगनबाड़ी कार्यकर्ता और उसमें भी नहीं भेजते थे।
नहीं भेजते,
गांव में पहले समझा जाता था नहीं हमारी बहू नहीं करेगी।
नहीं काम करेंगे।
तो चूंकि फिर परिवार के लोग बोले कि आप अपनी निकालो ना, दूसरों की घर की बहुओं को क्यों देख रहे हो।
ओह।
हाँ, तो फिर उन्होंने कहा ऐसी बात है तो फिर मुझे, हाँ मैं शुरुआत कर, फिर मैं अपनी गांव की, मैंने पहाड़ी गांव सबलगढ़ में आता है, वहाँ की मैं आंगनवाड़ी की कार्यकर्ता भी रही।
मैं शुरुआत करता हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
मैंने एक साल वहाँ उसका भी काम किया। नया नया काम था मेरे लिए, नया नया अनुभव था, लेकिन मैंने उसको भी किया। छोटी हमारी एक बहन थी, वो भी मेरे सहयोगी के रूप में थी, दोनों ने हमने वो काम किया। लेकिन जब एजेंसी मिली तो फिर हमने वो छोड़ा, उसका इस्तीफ़ा देकर हम अपने अम्बा आ गए और फिर वहाँ से मैंने अम्बा में रहना शुरू किया हम लोगों ने, पति पत्नी ने।
जी, जी।
आ, बीच में जब एजेंसी आ, तो दूसरा बेटा भी आ गया था जब तक मुझे, क्योंकि दो दो साल का है तीनों बच्चों में गैप, तो बहुत कम उम्र में सारी चीज़ें होती चली गई और मेरे साथ में सहजता से सारी चीज़ें हो गई।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसके बाद में हस्बैंड राजनीति करने लगे, क्योंकि एजेंसी थी तो राजनीति भी कर रहे थे वो।
हाँ। ओके।
उन्होंने लोकसभा भी मांगा, उस समय मुरैना लोकसभा सुरक्षित थी।
से उन्होंने लड़ना चाह रहे थे।
हाँ हाँ हाँ, मतलब लड़ लड़े नहीं, लड़े नहीं, उन्होंने मांगा, लोकसभा मांगा, फिर अम्बा विधानसभा और दिमनी विधानसभा दोनों सुरक्षित थी, तो उन्होंने अम्बा से भी मांगा।
वो लड़े हैं कभी? हम्म। जी।
आ, लेकिन देखिए कि 2000 में आ, शायद महिला सीट हुई मंडी की।
मंडी की। आपने 95 में जुड़ी या 2000 में?
हाँ, मैं बीच में जब अम्बा आए तो मैं राजनीति में जुड़ गई थी।
जुड़ गई।
हाँ, मैंने समझा कि भारतीय जनता पार्टी है, उसमें महिला मोर्चा भी है और राष्ट्रीय अपना जो आरएसएस है उससे भी मैंने जाना कि आरएसएस क्या है, क्योंकि हस्बैंड लगातार उससे भी जुड़े थे, तो मैंने दोनों चीज़ों को समझा, तो मैं समझने लगी कि हाँ मेरे हस्बैंड राजनीति भी करते हैं और राजनीति में क्या-क्या चीज़ें हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उसमें मैं महिला मोर्चे से जुड़ गई थी। बीच-बीच में मेरा भी आना जाना चलता रहा। फिर बीच में अचानक 2000 में मंडी के जो चुनाव होते हैं, आ, मंडी के जो जिनके पास ज़मीन रहती है वही उसमें वोटिंग करते हैं, जनता द्वारा चुनाव हुआ था।
चुनाव होते हैं। ओके।
2000 में मैं मंडी के अध्यक्ष बनी, वहाँ से मेरा राजनीतिक सफ़र चालू हो गया। पार्टी को तो मैंने पहले 95 से समझने लगी थी, लेकिन खुद पद पर मैं 2000 में आई।
हम्म, जी।
2000 में मैंने मंडी के अध्यक्ष का पदभार संभाला, बहुत अच्छे मतों से मैं जीती। और एकदम चुनाव, ऐसा नहीं कि मैं चुनाव लड़ रही हूँ, मतलब वो भी मुझे पता नहीं था कि मैं चुनाव लड़ूंगी। मेरे हस्बैंड ने कहा कि ये सिर्फ साइन कर दीजिए आप इस पर और चुनाव वुनाव कुछ नहीं लड़ना, क्योंकि मुझे इच्छा नहीं थी चुनाव की लड़ने की, कुछ पता भी नहीं था राजनीति क्या होती है।
हाँ। जी। हाँ।
लेकिन कहते हैं ना कि कभी कुछ कुछ लिखा भी रहता है, चुनाव साइन कर दिए, फॉर्म डल गया। और उसके बाद में जब लास्ट डेट थी फॉर्म खींचने की, तो वहाँ के लोकल के लोग, पार्टी के लोग और कुछ हमारे शुभचिंतक, उन्होंने मना कर दिया कि नहीं फॉर्म नहीं खींचेगा, संध्या को चुनाव लड़ना ही है। पार्टी भी चाहती थी कि मैं चुनाव लड़ूं।
अच्छा।
हाँ, तो इस तरह मतलब एक तरह से मैं कहते हैं ना, मुझे कुछ पता ही नहीं था और मैं मंडी के अध्यक्ष ही बन गई।
तो उस, उस समय ज-, कुछ पता ना होने से, फिर अध्यक्ष बन जाने से फिर आपकी काफ़ी चीज़ों में, अ, कॉन्फिडेंस बढ़ा होगा और आपने सीखा होगा।
हम्म। बि- बिल्कुल बिल्कुल। अब जैसे बिल्कुल, अब जैसे ये मेरे लिए एकदम नया अनुभव था, मैं चुनाव लड़ना, फार्म हो गया, अब चुनाव के प्रचार प्रसार भी चालू हो गया।
हाँ। हाँ, हाँ।
अब कुछ दिनों तक तो मैं क्षेत्र में नहीं गई, आ, लेकिन सब लोगों ने कहा कि नहीं क्षेत्र में जाना पड़ेगा, देखिए प्रत्याशी है, सब लोग प्रत्याशी को देखना भी चाहते हैं।
हाँ। हाँ।
तो कुछ कुछ चीज़ें मेरे लिए बड़ी नई हुई, कहाँ हाथ जोड़ना, सबसे नमस्कार करना, और बहुत सारे मतलब कुछ चीज़ें ऐसी नई थी, मैं झिझकती थी।
हम्म। हम्म।
मैं मेरे हस्बैंड को कहती थी आपने मुझे कहाँ कहाँ ले आए, ये बिल्कुल मतलब मेरे बस पूरा था मेरा, बिल्कुल मतलब आ, वो नहीं था कि मैं ये कर पाऊँगी, लेकिन सबके सहयोग से, मेरे पार्टी के लोग और लगातार चुनाव में सबके सपोर्ट से अच्छे मतों से मेरी जीत हुई और मैंने सबके सपोर्ट से पाँच साल का जो कार्यकाल था मंडी का, वो भी बहुत अच्छे से निभाया।
ले आए हैं। <laughs> पर उनका समर्थन पूरा था आपके साथ। हाँ। तो मैं कहूँगी कहीं ना कहीं महिलाओं को रिजर्वेशन देने की वजह से आपकी शुरुआत हुई और आपने उस रिजर्वेशन के माध्यम से अपना पूरा आगे का जो रोड मैप होता है, करियर बनाया।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो कभी-कभी लगता है, जैसे मुझे लगता है कि हम जब विमेंस डे पे जब हमारे चेयरमैन साहब ने कहा था कि आप महिलाओं के बारे में बात करें, तो मैंने कहा था कि हमें रिजर्वेशन होना चाहिए कि काफ़ी ऐसी, जैसे आपकी स्टोरी इज़ ऑल्सो इंस्पायरिंग कि अगर मौका मिले तो आप कहाँ से कहाँ जा सकती हैं, पर आपके फैमिली का पूरा इसमें समर्थन रहा।
हम्म हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
तो आपको समय मिलता है राजनीति से, संगठन के जो भी काम काज हैं, जिम्मेदारियां हैं और परिवार में बच्चों को देखने में समय कुछ मिल पाता है अपने लिए?
बिल्कुल। हम्म हम्म। नहीं, बिल्कुल समय तो देखिए निकालना पड़ता है, मिल तो नहीं पाता लेकिन निकालना पड़ता है, मैनेज करना पड़ता है।
हम्म।
और जब मैंने राजनीति की शुरुआत की मंडी से, उसी मंडी के अध्यक्ष रहते हुए तीन में एमएलए की टिकट दी पार्टी ने मुझे, 2003 में एमएलए भी बन गई, तो थोड़ा सा मुझे आ, उसमें समय ज़्यादा देना पड़ा।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
मंडी का एक सीमित कार्यकाल था, उसमें ज़्यादा काम भी नहीं था, ज़्यादा वर्क भी नहीं था और ऊपर मेरे ऊपर भी लोड नहीं था।
जी जी।
लेकिन जब मैं एमएलए का टिकट दिया पार्टी ने और एमएलए बनी वहाँ से, फिर मुझे लगा कि ये बड़ा काम मिला है मुझे, एक क्षेत्र का विधायक होना और विधानसभा की समस्या, शिकायतें, लोगों से मिलना, फिर मुझे बहुत लगा कि ये बहुत बड़ा दायित्व दे दिया पार्टी ने।
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म। जी।
फिर मैंने रुचि लेना चालू कर दिया कि नहीं ये मुझे करना है।
हाँ।
तो फिर मेरा लगातार धीरे धीरे सक्रियता बढ़ती गई लोग उसमें विधानसभा में। मैं दिमनी से विधायक थी, मुरैना ज़िले से, और बस इसमें ये था कि मेरे क्षेत्र के लोगों का सपोर्ट मुझे पूरा मिला और परिवार का तो सपोर्ट था ही।
हम्म।
और जैसा आपने कहा कि परिवार, बच्चे और घर और अपनी विधानसभा और अभी लोकसभा, तो ये समय तो ऐसा है हम लोगों को मैनेज करना पड़ता है, लेकिन ये तो तय है कि समय तो बिल्कुल नहीं मिल पाता हमें अपने लिए।
जी। जी। और आपके जो बच्चे हैं, तीनों में से किसी को इंटरेस्ट है राजनीति में?
नहीं, अभी तीनों में से किसी को नहीं है। बेटी बड़ी है, बेटी की शादी भी हो चुकी है, इंदौर है ससुर।
बेटी की शादी हो चुकी है?
बिल्कुल, बेटी की अभी <laughs> नहीं नहीं, बेटी की शादी हो गई है।
आप लगती ही नहीं है।
बेटी अभी आ, अपनी ससुराल में ही है, मुझे लग रहा है दो साल हो जाएगी उसकी जनवरी में।
अच्छा।
हाँ, लॉकडाउन हुआ था उससे पहले उसकी शादी हो गई थी।
पहले शादी हो गई।
हाँ हाँ बिल्कुल।
हाँ, और दोनों बे- बेटों का भी अभी कोई इंटरेस्ट है नहीं?
हाँ नहीं, बेटों का कोई इंटरेस्ट नहीं है। दोनों बेटे, एक बड़ा वाला बी मैकेनिकल से ग्रेजुएशन होकर अभी वो तैयारी वगैरह कर रहा है, छोटा वाला एमबीए कर रहा है, दोनों ही अभी तैयारी कर रहे हैं।
और आपकी जब आप वापस मुरैना में ज़्यादा समय बीतता है कि दिल्ली में बीतता है, और आपके एरियाज़ ऑफ इंटरेस्ट क्या हैं कि जैसे आप जब संसद में आई कि कौन सा एरिया ऑफ इंटरेस्ट है जो आप कहती हैं कि यहाँ पे अगर हम काम करेंगे, महिला होने के नाते हमारी जिम्मेदारी कुछ चीज़ों में ज़्यादा बढ़ जाती है, तो आपके एरिया ऑफ इंटरेस्ट क्या है आपकी कॉन्स्टिट्यूंसी को लेकर?
देखिए, वैसे एक विशेष तो मैं नहीं कहूँगी, जैसे जैसे मुझे कार्य मिलते गए, जैसे कि बीच में मुझे 2003 से 8 तक मैं एमएलए थी, उसके बाद मैं एमएलए के कार्यकाल पूरा होने के बाद लगातार मैं संगठन से जुड़ी रही।
जी।
तो सबसे पहले मैं महिला मोर्चे में प्रदेश की उपाध्यक्ष रही, तो उस समय हमें महिला मोर्चा मिला, तो मैंने महिला मोर्चे में लगातार अपना चाहे ग्वालियर संभाग हो चाहे मुरैना संभाग हो, पार्टी ने भी मुझे जो जो जिम्मेदारी दी, मैंने लगातार प्रवास किए, नीचे मंडल स्तर तक मैंने प्रवास किए और महिलाओं को जोड़ने का काम किया। तो इस तरह हमने महिला मोर्चे में काम किया। और बीच-बीच में किसान मोर्चा हो चाहे एससी मोर्चा हो, चूँकि सुरक्षित सीट से हूँ तो अनुसूचित मोर्चे से भी जुड़ी रही। तो इस तरह विषय मेरे बिल्कुल बंधे हुए नहीं थे, सारे जो भी मुझे पार्टी के द्वारा विषय मिलते थे, चाहे महिलाओं के क्षेत्र में हो, चाहे किसानों के क्षेत्र में हो, चाहे अन्य क्षेत्र, लगातार मैंने काम किया है और उसमें अच्छा काम करने का प्रयास किया है सबके सहयोग से।
तो Bhind में कोई ऐसा कल्चरल एक्टिविटी जो जिससे आप अपने आप को कनेक्ट करती हो, ऐसी कोई कल्चरल एक्टिविटी है, वहाँ की कोई खासियत है जो आप चाहती हैं कि देश को पता होना चाहिए, उनका गाना हो, उनका एक तरीका खाना बनाने का हो, आपको खाना बनाने का समय मिलता है?
नहीं, बिल्कुल। देखिए, पहले तो मैं हाउस वाइफ थी तो मैं खुद ही करती थी, लेकिन जब से एमएलए बनी और फिर अब सांसद बन गई तो बहुत कम समय मिलता है, लेकिन जब मन करता है तो ज़रूर हम लोग बनाते हैं, लेकिन कम दे पाते हैं समय अब किचन में।
हाँ। हाँ।
आ, लेकिन देखिए, अब जैसे आपने कल्चर का पूछा, जैसे Bhind है और मुरैना है, ये दोनों ज़िले एक जैसे ही है, चंबल संभाग में आते हैं और दोनों एक से ही हैं।
हम्म। हम्म। हाँ।
अब आपने पूछा कि वहाँ की महिलाएं हैं, तो वहाँ की महिलाएं देखिए खेती किसानी में बराबर भूमिका निभाती हैं और घर के कामों में भी लगातार, चाहे अन्य कोई भी काम हो। और ऐसा भी नहीं, अब तो बहनें लगातार, पहला जब मैंने शुरुआत की तब ज़रूर मुझे लगता था कि महिलाएं और बेटियों को कहीं ना कहीं थोड़ा दूर रखा जाता है हर क्षेत्र से, लेकिन अब तो उस क्षेत्र में भी, जिस क्षेत्र से मैं हूँ उस क्षेत्र में भी बराबर बेटियों को पढ़ाने के लिए, उनको आगे बढ़ाने के लिए परिवार पूरी जी जान से जुटा हुआ है और क्षेत्र की बेटियां भी बहुत अच्छे मतलब आगे बढ़ने का प्रयास भी कर रही हैं और परिवार भी पूरी तरह सपोर्ट करता है। हालांकि दोनों पिछड़े जिले हैं, मुरैना भी Bhind भी, लोकसभा का दतिया जिला भी, दोनों ज़िले थोड़े पिछड़े हुए हैं और पिछड़े ज़िले होने के कारण सोच थोड़ी सी कहीं ना कहीं थोड़ी छोटी है, लेकिन उसके बावजूद भी बेटियां, महिलाएं हर क्षेत्र में आगे बढ़ने का प्रयास कर रही हैं और आगे बढ़ भी रही हैं।
दस साल से पहले आपका बचपना कैसा था? कुछ याद है, कुछ मेमोरीज हैं?
देखिए, बचपन में जैसे कि आपने शादी से पहले की मैं बात कहूँ तो टेंथ क्लास से पहले सेवन्थ, एट्थ और नाइन्थ लगातार मेरे को खेलों में रुचि रही।
हाँ। अच्छा।
हाँ, खेलों में मेरी अच्छी रुचि थी और लगातार मेरे चाहे कबड्डी हो, चाहे खो खो हो, हॉकी हो, ये उस समय चलते भी थे गेम।
हम्म। हाँ, हाँ, हाँ।
अभी जो चलते हैं वो उस समय नहीं थे।
हम्म, हाँ।
उस समय हाँ, गोला फेंक ये भी था रुचि में।
हाँ।
तो ये तीन चार गेम थे जिसमें मेरी रुचि भी थी और मैं करती भी थी। एक दो बार शायद सिलेक्शन भी हुआ स्टेट के लिए।
ओ।
हाँ, लेकिन पापा ये कहते थे नहीं बेटा, जो कुछ करना है यहीं करिए।
हम्म।
यानी देवास में थी तो देवास में, फिर हम लोग बिलासपुर गए, छत्तीसगढ़ में भी पापा की जॉब रही, तो बिलासपुर में भी ये कहा कि नहीं जो करना है बिलासपुर ही करिए।
हम्म। हम्म।
तो मतलब मुझे आगे नहीं जाने देते थे, कहते थे शादी हो गई है बेटा, जो कुछ करना है आप ससुराल में करना, बस ये थोड़ा कह देते थे कि जो करना है यहीं करिए।
ओ, हाँ, ओके।
जहाँ हो।
कुछ कुछ ऐसी चीज़ है जो आप आपने गिव अप की हो और आपके मन में लगता हो, वो टीस पहुंचती हो कि वो मैंने गिव अप कर दिया, अगर मैं कंटिन्यू करती।
तो हम्म हम्म। नहीं देखिए, टीस तो बिल्कुल नहीं रही। एन मतलब मेरे को जो इच्छा होती थी मैं ज़रूर करती थी।
हम्म।
एनसीसी में आ, उसमें भी भाग लिया मैंने काफ़ी, जो मुझे मतलब स्कूल में क्लासेस में जो भी एक्टिविटी होती थी मैं सब में भाग लेती थी और सब में अच्छा करने का प्रयास भी करती थी और जितना करने को मिलता था संतुष्ट थी।
हाँ। हम्म।
कुछ नहीं हो पाता तो कभी मैंने इतना सोचा नहीं कि क्यों नहीं हो पाया, सब समय पर छोड़ दिया मैंने, ठीक है कोई बात नहीं। कभी ऐसा
आप वो एक आइडियल वुमन है जहाँ पे जो चीज़ आपके सामने आई आपने उसको अपॉर्चुनिटी यूज़ की, अगर नहीं मिला आपने किसी तरीके का आपके मन में ये नहीं रहा कि मैं कि मुझसे ये नहीं हो पाया।
बिल्कुल बिल्कुल हाँ। नहीं नहीं बिल्कुल, और ऐसा सोचने के लिए मुझे समय भी नहीं मिला कि मैं सोचूं कि ये नहीं कर पाई, वो छूटा तो दूसरा चीज़ कहीं ना कहीं मेरे हाथ में ज़रूर आ गई होगी। जैसे वहाँ बचपन छूटा, शादी कर दी, शादी के बाद मैंने कंटिन्यू रखा, फिर ससुराल आ गई, ससुराल में आई तो बहुत जल्दी मैं राजनीति में भी आ गई और राजनीति में आते आते बीच बीच में बच्चे भी बड़े होते चले गए, नहीं सारी चीज़ें साथ साथ चलती गई हैं। तो मुझे मेरी उम्र का ही नहीं पता चला कि मैं कब छोटी थी और छोटे से कब मैं बड़ी हो गई और कब मेंबर ऑफ पार्लियामेंट लोकसभा में Bhind से लोकसभा सांसद का चुनाव भी लड़ लिया। लेकिन ये ठीक है कि मुझे बिल्कुल अभी भी नहीं लगता कि मैं सांसद हूँ। अभी भी मैं क्षेत्र में मैं वैसे भी मिलती हूँ नॉर्मल तरीके से, कहीं कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म। हाँ हाँ।
बिल्कुल।
आगे का कोई प्लान आपने मन में है या आपने हो सकता है बचपन में कभी कोई सपना देखते हैं कि हम यहाँ जाएंगे, हम ये करेंगे, अगर जैसे अगर मैं एमएलए बन गई मैं MP बनूंगी या मैं असेंबली में मंत्री बनूंगी, ये ऐसी कोई आपकी?
जी जी। नहीं नहीं, ऐसा बिल्कुल मेरे दिमाग में कभी कुछ नहीं चला। एमएलए थी तब जब भी आ, मैं सोचती थी तो लगातार यही सोचती थी कि दोबारा पार्टी टिकट देगी तो मैं ज़रूर लड़ूंगी, लेकिन पार्टी ने लगातार मुझे संगठन में रखा और पार्टी ने अभी 2019 में मुझे लोकसभा दिया, तो कहीं ना कहीं पार्टी ने तय किया था तो पार्टी ने लोकसभा लड़ाया। और आज भी मैं यही सोचती हूँ कि पार्टी ने जो मुझे जिम्मेदारी दी है, Bhind से लोकसभा सांसद हूँ, तो मैं अच्छा काम करूँ। आज दोनों ज़िले पिछड़े हैं, ज़िले में अच्छा विकास हो और कुछ चीज़ें विकास की दृष्टि में हो भी रही हैं। और अभी वैसे देखा जाए तो विकास लगातार Madhya Pradesh में भी काफ़ी विकास हो रहा है, उसमें Bhind और दतिया ज़िले भी विकासशील देश ज़िलों में हैं। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो आगे चलकर भी होंगी। बस मैं यही सोचती हूँ, मेरा लक्ष्य यही रहता है कि अभी हमारे पास जो जिम्मेदारी है उसको मैं अच्छे से निभा लूँ।
कोई सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी और बढ़, बढ़ती है, लगता है कि नहीं मुझे और जिम्मेदारी है? क्योंकि महिलाओं के साथ खास करके होता है कि अगर एज अ मदर हैं तो कभी कभी अगर समय राजनीति में मेरे साथ बहुत होता है, मैं मेरे बच्चे छोटे थे जब मैं राजनीति में आई थी और हम लोग मुंबई से थे, तो बहुत समय मैं उनके उनसे दूर बिताती थी।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। नहीं नहीं बिल्कुल।
तो एक महिला होने के नाते कभी लगता है कि ना मैं माँ बन पा रही हूँ, ना मैं राजनीति में कुछ कर पा रही हूँ, ना मैं अपना करियर संभाल पा रही हूँ, ना मैं अच्छी बहू बन पा रही हूँ। कभी-कभी ऐसी फीलिंग उत्पन्न होती है।
नहीं नहीं, नहीं, बिल्कुल होती तो है कि मैं बच्चों को समय नहीं दे पाई। जैसे छोटा वाला बेटा जब मैं मंडी के अध्यक्ष थी तो बहुत छोटा था, 4 साल का था।
हाँ, हाँ।
तो उसको ज़रूर मैं थोड़ा लगता है कि उसको समय नहीं दे पाई, लेकिन जितनी आवश्यकता थी मैंने उसको दिया। हालाँकि वो कभी-कभी कह देता है मम्मी आपने मेरे को समय कम दिया। जब मैं विधायक बन गई थी तो मैंने उसको नानी के पास भी रखा, दादी के पास भी रखा, अ, लेकिन ठीक है, वो कहता है ठीक है मम्मी कोई बात नहीं।
हम्म,
अब जब बड़ा हो गया तो कहता है कोई दिक्कत नहीं मम्मी, आप इतने अच्छे उस पर हो तो हमें भी खुशी होती है। और लगातार अब तो खैर बच्चे बड़े हो गए हैं तो वो भी सपोर्ट करते हैं जितना हो सकता है। हस्बैंड तो करते ही हैं, बच्चे भी करते हैं। लेकिन खुशी है कि बच्चे सभी मतलब ठीक हैं, कहीं कोई ऐसी दिक्कत नहीं है। नहीं तो राजनीतिक महिला करे और बच्चों पर ध्यान ना दो तो ज़रूर ऐसा लगता है कि बच्चे कहीं ऐसा नहीं हो, ठीक हैं कि नहीं है।
हम्म। हाँ।
लेकिन ईश्वर की कृपा है बच्चे, हाँ नहीं नहीं बच्चे बच्चे दोनों ही ठीक हैं।
हाँ, कि बुरी आदतें पड़ जाएं या कोई ये, ये सबसे बड़ा एक, हाँ।
हाँ बच्चे दोनों ठीक हैं और ईश्वर करे बहुत तरक्की करें बच्चे। बाकी राजनीति में अभी किसी को कोई इंटरेस्ट नहीं है।
हाँ, बिल्कुल। तो जब आपका कैंपेन हुआ था 2019 में, बच्चों ने कंट्रीब्यूट किया था?
हम्म, हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
अच्छा।
दोनों बच्चों ने लोकसभा में काम किया। जैसा संगठन ने उन्हें जवाबदारी दी, किसी को कहीं रखा, किसी को कहीं रखा, लगातार दोनों बेटों ने काम किया, हस्बैंड ने काम किया और बेटी भी थोड़े समय के लिए आई थी, बेटी ने भी किया।
अच्छा। हाँ।
और सभी जो मेरे लोकसभा क्षेत्र के लोग हैं, कार्यकर्ता हैं पार्टी के, वो तो खैर जी जान से सब लगे ही थे, परिवार के लोग भी लगे थे।
तो जब आपका फ्री टाइम होता है परिवार के साथ, आप क्या सबसे ज़्यादा करना पसंद करती हैं?
देखिए परिवार के साथ बैठते हैं तो पहले तो बातें ही करते हैं सबसे, हाँ बहुत दिनों बाद मिलते हैं तो बहुत सारी बातें भी होती हैं।
<laughs>
फिर कुछ आ, लगता है कि मम्मी के हाथ का कुछ खाया जाए तो बिल्कुल मनपसंद चीज़ बनाने की भी कोशिश करती हूँ बच्चों की। तो ये चीज़ भी होती है कि माँ बहुत दिनों बाद मिलती है तो निश्चित तौर पर बच्चे चाहते हैं कि मम्मी के हाथ का खाया जाए, तो वो भी बिल्कुल जो भी उन्हें पसंद आता है मैं बनाकर उनको देती हूँ। लेकिन बहुत कम समय मिल पाता है क्योंकि बच्चे भी बड़े हो गए तो वो भी मेरे साथ नहीं रहते अब। अभी छोटा वाला बेटा भोपाल है, बीच बीच में दिल्ली भी आता रहता है और हस्बैंड अम्मा रहते हैं, बीच बीच में वो भी दिल्ली आते रहते हैं। बाकी Bhind का लोकसभा क्षेत्र इतना बड़ा है कि मुझे भी कम समय मिल पाता है, लेकिन फैमिली भी समझती है कि अब जिम्मेदारी ज़्यादा है तो वो भी ज़्यादा कुछ ऐसा मतलब कहीं कोई ऐसी बात ही नहीं आती।
जिम्मेदारियां बड़ी हैं। बहुत बढ़िया। हमारे शो की एक प्रथा है जहाँ पे हम जो भी हमारे गेस्ट आते हैं उनके साथ मैं एक सेल्फी लेती हूँ।
जी, जी।
एक मेरे लिए यादगार का पल रहता है, होपफुली आपके लिए भी रहेगा।
जी, जी, बिल्कुल।
और ये हम लोग अपने मेमोरीज के लिए रिकॉर्ड करते हैं, तो हम एक सेल्फी लेंगे। अब उस सेल्फी मोमेंट के बाद मैं संध्या जी आपसे एक सवाल और पूछना चाहूँगी। आप जिस क्षेत्र से आती हैं, जैसे आपने शुरू में कहा कि काफ़ी कहीं-कहीं पिछड़ा रह गया है, खास करके महिलाएं जो आगे आना चाहती हैं, लड़कियों की, बच्चियों की बहुत सारी उम्मीदें होती हैं, बहुत सारे सपने होते हैं।
हम्म, हम्म।
मुझे याद है मैं बचपन में उड़ान एक सीरियल आता था, धारावाहिक आता था दूरदर्शन पे, उसको देखकर मुझे बहुत प्रेरणा मिलती थी और कोई भी महिला की कहानी सुनती थी, I used to feel very positive, motivated.
हम्म, हम्म।
तो जैसे आप उनको रिप्रेजेंट करती हैं और उनके भी जो सपने हैं राजनीति से जुड़े हों, राजनीति के अलग हों, आपका उनके लिए मैसेज क्या रहेगा कि उनको प-, परिवार का समर्थन तो आपको मिला, पर बहुत सारे बच्चियां होंगी जिनको शायद ना मिल पाए ऐसा समर्थन, आपका उन बच्चियों के लिए क्या मैसेज रहेगा?
हम्म। देखिए, पहले तो मैं यही मैसेज देना चाहती हूँ कि सभी पहले से अब बदलाव तो काफ़ी आया है, पर कहीं-कहीं ऐसा देखने को भी मिलता है कि वास्तव में बेटियों को उतना नहीं मिल पाता जितना बेटों की अपेक्षा देना चाहिए।
हम्म।
तो मैं यही कहूँगी कि पूरे परिवार में सभी, चाहे बेटी हो या बेटा, अब समानता का बिल्कुल होना चाहिए।
हम्म। समय है।
हाँ, समय के अनुसार समानता आ भी गई है और होना भी चाहिए, समान अधिकार भी होना चाहिए। और देखिए, सोच में परिवर्तन भी आया है, पहले की सोच और अब की सोच में बहुत अंतर आया है। अब बेटियों के लिए भी परिवार के लोग करते हैं, जैसे कि बेटे को पढ़ाते थे, अब बेटियों को भी पढ़ाते हैं। मैंने अपने क्षेत्र में बहुत बदलाव देखा है। पहले देखते थे कि हम पुलिस में बेटियां नहीं होती थी, लेकिन आज हम देखते हैं पुलिस विभाग में भी छोटी-छोटी बेटियां जब पुलिस की वर्दी में निकलती है तो देखकर बहुत अच्छा लगता है।
हम्म।
इसलिए बहुत अंतर आया है क्षेत्र में भी। और यही मैसेज देना चाहूँगी कि सभी परिवार के, पूरे देश के परिवारों को मैसेज देना चाहूँगी कि अपनी परिवार की बेटियों को आगे बढ़ाएँ, पढ़ाएँ और वो जो हासिल करना चाहती हैं, उनकी जो इच्छा है वो ज़रूर उनकी पूरी करें, क्योंकि आने वाले समय बेटा बेटी में कोई भेद नहीं बचा। अब पहले कहते थे बेटा है तो सब कुछ है, लेकिन नहीं, बेटी है, देखिए जन्म तो बेटी ही देती है, बिल्कुल, इसलिए बेटी को बिल्कुल पूरी तरह बेटे की तरह उसको उड़ान भरने दीजिए, यही मैसेज देना चाहूँगी मैं।
बिल्कुल। बहुत ही खूबसूरत सोच। बेटियों को भी उड़ान भरने दीजिए, समानता रखिए और सोच में बदलाव लाइए। तो बस इसी पॉजिटिव मैसेज के साथ मैं आपका धन्यवाद कहना चाहूँगी कि आप इस शो में आई, आपने अपनी कहानी सुनाई और बहुत ही इंस्पायरिंग आपकी कहानी रही है। मैं उम्मीद करती हूँ आने वाले समय में आप और उड़ान भरें और हमारे देश को गौरवान्वित करें। बहुत बहुत आपका धन्यवाद।
धन्यवाद प्रियंका जी, आपका बहुत बहुत।
तो इंतज़ार किस बात का है, आप सभी घर की बेटियों को उड़ने का मौका दीजिए, पहचान वो अपने आप बनाएंगी। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले एपिसोड मेरी कहानी में।